पूरा ही डालते हैं उपर तक ही भर देते हैं तो बैटे आये मैं कोश्टन नंबर 16 कराऊँ गा तो ज्यादा समझ आएगा आप सब को कसम होगी अबर 16 नंबर ना निकाला को सभी बच्चे निकालने मेरे बैटे टाइम होने जा रहा है बस पांच मिनिट की बात रह गई मिस्टर माटी वो नीचे देखे मैंने नोट्स बहुत अच्छे अच्छे लिए मिस्टर माटी एंटर्स इंटू वन कंट्रैक्ट आफ परचेजिंग फ्यूचर्स माटी एक वेक्ति है फिरंगी है उसने एक लॉंग फ्यूचर कंटाक्ट लिया है किस चीज का अंडर्लाइं पॉंट्स का कब लिया है 27 जैनुवरी 2005 को लिया है किस रेट में लिया है एक पॉंड वन पॉंट एट जीनो डॉलर के बराबर पे रेट पे लिया है और यह पोटली का स्टेंडर्स आइज है एक लाग पॉंट्स तूचर को लिमिटेट साइज स्टेंडर्स साइज के मिलते हैं थीक जी बहुत बढ़ या है एंन फॉल्विं अर्थ रेट्स अभिलेब ठीक जी विट जी इसका मतलब इस इस फूचर कॉंट्राइक की वेल्यू गाओगी वेल्यू और लॉंग future contract क्या value होगी पेटे एक लाग pounds into 1.80 तो पेटे बनाइए एक लाग pounds कितने डॉलर्स के बराबर हो गए एक लाग तसी हजार डॉलर्स के बराबर आ ले है ठीक है एक लाग pounds का contract लिया है इस रेट से फिर लिगवाजी find gain or loss of Mr. Martin at the closing of each of the abode dates जैसे मैंने बताया mark to market में हर रोज उसका profitable loss निकलेगा if the initial margin is 5,000 dollars per contract वह गाना जी अगर initial margin पांच हज़ाट डॉलर्स पर contract है and 3,000 पर चल्डाव डॉलर्स is maintenance margin शो Mr. X margin account security equity account and the additional deposit to be made assume no withdrawals मैं रुखता हूं तो आप अराम से एक बार पड़े इसमें हमें mark to market का process बिल्कु समझा जाएगा आप अगर ध्यान से मेरी बात को हो नहीं है मैं पहले दो working note 1 बना रहा हूं मैं कह रहा हूं it is it is a case of marked to market Mr. Martin has to deposit 2, has to deposit, has to deposit initial margin Mr. Martin has to deposit initial margin on 27th January 2005 itself that type of margin that type of margin is named as इनिशियल मारजन उस मारजन को हम जनरली इनिशियल मारजन कहते हैं working note number 2 Securities Exchange Generally Securities Exchange Generally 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 Specifies The Limit Of Initial Margin And Maintenance Margin Anam Generally Specifies Initial Margin And Maintenance Margin पैटे देहो कितना अच्छा Note 1, Note 2, Note 3 में लिखा हुए अगर आप ध्यान से देखें तो मेरे को तो बहुत खुजी मिल रही है पैटे वो Notes देखकर कि इतना बढ़ी अभी में लिख सकता हूं लेकिये Question number 16 पैटे मेनत किया है ऐसे नही ऐसे नही मेनत किया है देखो In note 1 पड़ो Margin money is prepared for every client in the books of broker Padiyaara note 1 to 3 prepared for every client gain or loss has to be calculated at each of the dates by initial margin we mean it is deposited at the beginning of P0 initial margin minus loss contract if it is less than maintenance margin then client has to deposit the margin money to made equal to initial margin पैटे देख लीजे आपके साबने सारी चीज है मैने मेनत से बनाई हुई है आइए अब मैं आपको एक working note 3 से समझाकर फिर main question के तरह बढ़ रहा हूँ working note 3 दियान से देखना यह day 1 है मतलब 27 जैनवरी दो हजार पाच की सुभा सुभा और यह 27 जैनवरी दो हजार पाच की शाम शाम और यह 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 28 जैनवरी दो हजार पाच की शाम सेटलमेंट डेट और यह 29 जैनवरी दो हजार पाच की सेटलमेंट डेट दो विटा यहां पर प्राइस देख लीजिए 1 पॉंड इकल दो 1.78 डॉलर्स है इसका मतलब इसका मतलब अच्छा यहां नहीं है यहां वन पॉंड इकल दो 1.78 यहां पर तो कुछ रेट अलगि था पीटे 1 दॉलर इसकल दॉल दॉल एडाप दॉलर्स तिर्दें एड्लाफ पॉंस थे कि तो एगलाफ पाुंस के लिए एगलाफ असी हजार डॉलर का रेट थाinin एगलाफ ऐगलाफ देने थे ठीकली लेकिन उसी दिन श्राब रेट व्या एगलाफ अटतर हजार दॉलर्स तो बिटेड दो हजार का लॉस हो गया अब आप ने जितना भी इनिश्यल मारजन जमा कराया पांच हजार पांच हजार में दो हजार का लॉस अगर मैं लेस कर दूँ तो पैटे कितना बच गया तीन हजार का लॉस बच गया अच्छा मेंटेनेंस मारजन तीन हजार है और हमारा मारजन भी तीन हजार है इसलिए हमारे को अभी और कुछ भी मारजन जमा कराने की जरूरत नहीं है क्योंकि मेंटेनेंस मारजन तक ही है चल 채 conducting अम आगे चले अगले दिन देगे अगले दिन दे की रेट हो गया जी 1.76 इसका मतलब मैंने लोंग लिया था मैंने यह शौट कर दिया फिर मैंने यहां पर शौट करदिया फिर मैंने माझलीज यह लोंग लियाथा फिर यहां शौट कर देंगे समझ रहे हैं कैंसल तो कर नहीं है ना तो पेटे एक लाग श्यत्र हजार दो हजार का लॉस हो गया अब बताए इस तीन हजार में से दो हजार और कम कर दें तो बागी कितना बच गया पेटे एक हजार का मार्जन बच गया इनिश्यल मार्जन में से एक हजार का मार्जन ही बच गया बस अब देखिए तरह ध्यान से मेंटेनेंस मार्जन से तीन हजार से कम है तो अब तो जेल की रोटी खानी पड़ेगी जेल का पानी पीना पड़ेगा अब तो मेंटेनेंस मार्जन से कम है तो बेटे आपको और मार मटों दिटनिकी उपर तक भर जाए आप डाये टेंक जब खोलते हैं तो यह तो खोलते हैं और फूल गई को यह आपने ऐस न Cash अगर बेंटेनेंस मार्जन को कंपेर करने के बाद ये पता चला कि आपको मार्जन बनी जमा करानी है तो पेटे इनिश्यल मार्जन तक ही जमा होगी तो यहां पर कितनी जमा होगी पेटे इनिश्यल मार्जन यहां पर कितना जमा होगा अच्छा मार्जन और कितना जमा होगा चार अजार क्यों क्योंकि एक हजार तो है तो बिटे दोनों को जमा करके पांच एर आ जाएगा कि अब आगे 39 सरी कोई दिक्कत नहीं हो और समझ आएगा एक पॉइंट तेहत्र एक लाग तेहत्र हजार तीन हजार का फिर भी लॉस अब बताइए तीन हजार अगर मैं लेस्ट करनू तो बागी कितने बजिए दो हजार अब फिर कंपेर करना पड़ेगा मेंटेनस मार्जन स से कम है तो दुबारा से यहां पर मार्जन मनी जमा होगा कितना क्यों क्योंकि दो रह गया कितने और जमा करोंगी पांच हो जाए तो बैटे अराम से चलना है कोई जल्दी ही नहीं मैं इसको मुहबत से कराऊंगा कोश्टन नंबर 16 और बैटे मैं यहां पर लिख रहा ब्रोकर बेटे पूरा समझाएगा मार्क टू मार्केट का प्रोसेस बेटे इस बर पेपर में आ गया था प्लीज करके जाएंगे CS प्रोफेशनल वाले बच्च तो बेटे बैए यहां पर लिखना हूँ मार्टील मार्जन मनी अकाउंट चलियाँ जीए 27 जनवरी दो हजार पांच आप बताए जब मार्टील पैसे देगा वैं मार्टीन बिल डिपाउजट दपनी वैं मार्टीन विल डिपॉजेट दा मनी जब मार्टीन मनी को जमा कराएगा सेक्यूरेटी डिपॉजेट की बात कर रहा हूं तो बता ही क्या करें बुक्स ऑफ ब्रोकर में पेटे एंट्री नहीं करने ही मैं काली समझाने के लिए बता रहा हूं बेंक अगाउंट डेबिट तू मार्टीन्स मार्जन मनी अगाउंट ऐसे बेटी यही तो एंट्री होगी और सब लॉस होगा तो वर्किंग नॉट नॉबर सिक्समें एंट्री लिगनी से है in case of profit while of setting the contract the future contract in the process of MPM in the process of mark to market थिर्ण c2 देख हो जो तो बेटे हं किया करें और लिगे हं लिघ्ए हम भीने माक्ट के तू मार्टीन्स मार्जन मनी अगाउंट मतलब मार्टीन के मार्जन मनी अगाउंट को क्रेडिट कर देंगे अब अब अगर लॉस हो तो क्या देंगे इन केस्ट आफ लॉस इन केस्ट आफ लॉस मार्टीन मार्जन मनी अगाउंट विल बी डेपिट तो पेटे क्या एंट्री करेंगे उसका मनी जब कम हो जाएगा तो मार्टीन मार्जन मनी अगाउंट डेवेट टू एम्टीम मुश्किल ही नहीं आपको मैं फिर बता हूँ मैं आपको प्रेक्टिकली समझाना चाहरा हूं कि एम्टीम का प्रॉसेस क्या है आज तक आपने थियोरी समझिये मैं प्रेक्टिकली बताना चाहरा हूं ठीक है जी तो चलिए जी मैं आगे चलूंगा दोस्तों मैं शूब करूंगा तो मैं लिख रहा हूं जी बुक्स और ब्रोकर मार्टी मार्जन मनी अगाउंट मार्टी मार्जन मनी अगाउंट 27 जनुवरी 2005 में मैं लिख रहा हूं जी बाय बैंक मार्टी में पांच हजार डॉलर्स जमा कराए लेकिन शाम को 27 जनुवरी को तो मैं लिख रहा हूं जी वर्किंग नॉट नमबर एट खाली 27 तारीक आपके सामने लेकर आ रहा हूं 27 तारीक सुभा रेट था इतना शाम को हो गया इतना आप बताएं जी अराम से यहां पर हो गया 1,80,000 डॉलर्स और यहां हो गया 1,78,000 डॉलर्स तो पेटे लॉस हो गया 2,000 डॉलर्स तो लॉस हो गया तो एंट्री क्या करेंगे मार्जन मनी डैबिट टू एंट्री यहां लिगेंगे 2,27 जैनुवरी दो हजार पांच दो हजार डॉलर्स तो पेटे अब हम आवे अठाइस तारीक अठाइस जैनुवरी दो हजार पांच चलिए जी अब चैक करिए जब पांच हजार में दो हजार को लॉस हो गया तो मार्जन कितना बचा तीन हजार तो मैं आपर लिख रहा हूं वर्किंग नॉट नंबर नाइन एक बच्चा का रहे इतने नोट बनेंगे नई बेटे मैं बना रहा हूं समझाने के लिए मैं गह रहा हूं 27 तरीको सुभा और शाम में आप जड़ा मार्जन मनी चेक करिए यहां था पांच हजार और यहां पहुंच गया तीन हजार और मेंटेनेंस मार्जन कितना है तीन हजार तो यहां लिख रहा हूं there is no need to deposit additional mark there is no need to deposit additional margin because remaining margin is equal to maintenance margin is equal to maintenance margin remaining margin is equal to maintenance margin अराम से बिटे मैं आगा जी working note number 10 में 27 तारीक शाम को पांच बजे और 28 तारीक दो हजार पांच को यहां long यहां short बताएजी यहां पर rate था 1.88 अब rate हो गया जी 1.68 लो मेरे बेटे तो एक लाख अटतर हजार की value थी अब गिरके रह गई एक लाख छेतर हजार मतलब आपने बेचा एक छेतर में और आपने खरीदा एक अटतर में तो 2000 को लाउस हो गया चोटा सा प्राफट लाउस बना लिया तो बताईए जी दो हजार को लाउस हो गया तो फिर मार्चन मनी अकांट डेबिट मार्टी मार्चन मनी अकांट डेबिट तू एम डियंग अब आपका मार्चन पांच हजार का था अब एक हजार रहे गया मेंटेनेंस मार्चन तीन होना चाहिए इसका मतलब मार्चन जमा कराना है तो मैं लिग रहो जी ओन पुट्टी एट जैन्वरी after settlement session again there is a loss of two thousand dollars hence actual actual margin actual margin as on 28th January 2005 will be one thousand dollars which is less less than hence there is a need to deposit additional margin additional margin on 28th January 2005 to the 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 तो दुबारा से नुकसान हो गया और इसको भी समझा देता हूं वर्किंग नॉट नंबर 11 के थुरू 28 तारीक को जो भी आपने पुजीशन की थी अब 29 तारीक को देखिए लॉंग थी इसकी क्या करनी है शॉट तो पेटे 28 को दी 1.76 गी अब हो गई 1.73 गी है इंए यह थे और नुक्सान हो गया मां अजियार लोने लग गया शिर मूंड़ाया ओले पडि मांटी तुम रो रहे हो के आ हां रो रहो है कि रोजी नुकसान हो तो फोफिताऊ को पाइड माठीर बहुति नहीं नहीं ना मार्टी त्यों रोसे हो माठी तीन अप्ले घर नूंक्सान हो गया है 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 test कोंट्राइट है है चो क्वेन्ट थूम स्ट्व मृत है कि अधिर दिक्क्त आदी जैसे ही तीन हजार का मां लॉस हुआ पाँच हजार का बैलन्स फिर दो हजार रह ज़्याइए और फिर मारजन मनी से कम हो गया फिर नि practitioners margin से कम हो गया hire Hi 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 Hiple projekt कितना की फिर जमा कराना पड़ेगा कितना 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 तो बैटे मैं कुत्नी बार समझाओग नगा जब भी जमा कराओगे 5000 तक जमा कराओगे जहां भी जाओगे तुम मेरे पास ही खीचे चले आओगे बेटे गाना है जब भी जमा कराओगे जमा पूरा ही होगा लो पेटे बाय बैंक 3000 कम मैं आ गया रहा हुँ पेटे एक और मुझे हलका सा खाचा खाता बनाना पड़ेगा 30 तारीक 2005 आओ आओ 29 तारीक 2005 में लॉंग गया था इसका शौट करेंगे 30 तारीक 2005 बैटे एक 73 एक 72 हाई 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 और में भी आप तो मात्म च्हा गया तो पांच हजार का मार्जन हो चुखा था अब एक हजार का लौश हो गया तो चार बच गया बगवार का शुकर है तीन हजार से उपर है नहीं तो फिर बार्जन जमा कराना पड़ता तो बेटे यहां पर अनाम से लिखे टू एम टी एम एक हजार बेटे आए इकत्तिस जैन्वरी दो हजार पांच आहां उसके घर सच में देर है अंधेर नहीं है बेटे आप देखिये 31 तारीक को 30 तारीक को 30 तारीक और 31 तारीक को आराम से देखिये पोजीशन बेटे 1.72 डॉलर्स इकूल टू टू 1 पाउंट और 1.81 डॉलर्स इकूल टू 1 पाउंड बेटे भगवान ने दिया तो इक अठाई दे दिया 9,000 का प्रॉफिट प्रॉफिट एंती होगी mtm2 मार्टीन मार्जन मनी अगाउंट 9000 डॉलर्स तो बेटे मैं 9000 डॉलर्स क्रेटिट करूँगा बाइक यहां भी 21 जाना चाहिए यहां लिगेजी टू बैलन्स तेरह होगा यह विटे इस प्रॉसेस इस नेम एज मार्क टू मार्क टू मार्क कितनी मेनद कर रहा है एक कॉस्टन भी कर लेंग रही है तो बेटे आपको पेपर में और ज्यादा अच्छा लगेगा और बाब की जो मुझे अगले लेक्टर से लेने तो पेटे आज यह पर बुक रहा है उमीद है कंपे इक को समझ आया रहा है क्यों नहीं के कारा रहा हूं कियों नहीं आया हो प्र शांतना अंगय आपने ंजय नश सब्सक्रम से प्यार है मैं चाहता हूँ मंद से कि आप जल्दी से पांस हो जाएं और अपने माता पिता की बातों को पूरा करें और हमारे इस भारत को ऊपर ले जाएं और बढ़िया इसका नाम रोशन करें अच्छी अच्छी बाते करें इनी बातों के साथ Be Happy, Be Joy, Be Joy, Be Joy Be Happy, Be Joy, Be Joy बिल्दे में बेड़े